दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसी nfts के बारे में जिन्होंने लोगों का पैसा 10 गुना तक बढ़ाया है। दोस्तों आज की वीडियो स्पेशल हो जाती है उन लोगों के लिए जो चाहते हैं खुद की Nft बनाना, अपनी खुद की Nft बना के पैसा कमाना, किस तरह से वो पैसा कमा सकते हैं, जहां पर Nft बेच के लोगों ने लाखों रुपए कमाए हैं। जिन लोगों ने क्रिप्टो के अंदर नुकसान झेला है वो Nft के अंदर प्रॉफिट लेके गए हैं। तो आज की वीडियो में मैं यही बताऊंगा कि आपको कौन सी Nft बाई करनी चाहिए जो इन फ्यूचर में आपके पैसे को डबल, ट्रिपल या 5 गुना या 10 गुना तक ले जा सकती है। तो वीडियो को एंड तक देखना। और दोस्तों इस चैनल के ऊपर डेली बेसिस के ऊपर वीडियो आती है, हर क्रिप्टो करेंसी के ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। और एम करते हैं केवल 200 लाइक का, और जो अच्छी कमेंट करेगा उसको मैं अपनी nfts में से एक Nft सेंड कर दूंगा। तो आपको करना है केवल वीडियो को लाइक करना है और कमेंट करना है nfts के बारे में कि आपको अगली वीडियो किसके बेसिस पे चाहिए, वो आप जरूर कमेंट कीजिएगा। मैं आपको जो अच्छी कमेंट करेगा उसको मैं अपनी एक Nft ट्रांसफर करूंगा। तो दोस्तों दिखा देते हैं कि Nft होती क्या है, सबसे पहले समझ लीजिएगा। सब ब्रीफली समझ लेते हैं कि Nft होती क्या है। देखिए कोई जैसे पहले पिक्चर बनती थी उसको आप फिजिकल फॉर्म में रखते थे, बट उस पिक्चर को आप वर्चुअली रख सकते हैं, ये होती है Nft। और कोई ये कहेगा कि यार इस पिक्चर का तो मैं स्क्रीनशॉट लेके अपने फ़ोन में वैसे ही रख सकता हूँ, देखिए आप उसके फिजिकल ओनर नहीं बन पाएंगे। यानी कि ये जो Nft है ये एक तरह का, आप ये देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, Nft का मतलब खाली पिक्चर नहीं होता है, Nft का मतलब होता है एड्रेस। जो इस Nft का एड्रेस है आप ये देख सकते हैं, ये वाला इसका एड्रेस है, तो जिसके पास ये एड्रेस है वही इसका मालिक है। तो इस तरह से सारा Nft चलती है, ये पूरी ब्लॉकचेन है। बात यहाँ पर ये आती है कि कौन सी Nft आपको बाई करनी चाहिए। देखिए जो nfts होती है जिसका यूज़ केस होता है आपको वही Nft बाई करनी चाहिए। कुछ nfts होती है जिसका यूज़ केस ये होता है कि गेम के अंदर उन Nft का यूज़ होता है। जैसे मान लीजिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि जैसे ये मेटा ऑप्स के नाम से एक गेम आई है, इसके अंदर जो करेक्टर है वो एक Nft है। उसका क्या करेंगे आप उस Nft को खरीद के इस गेम के अंदर एंटर कर सकते हैं। और जैसे गन है इसकी Nft होगी, इसको आप बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं, ये सारी चीज़ nfts है। बात है अपने मेन टॉपिक के ऊपर कि कौन सी Nft अच्छी है, कौन सी Nft के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। कोई सोलाना की ब्लॉकचेन पे Nft खरीदना चाहता है वो सबसे पहले solanart के ऊपर ही आता है। देखिए solanart एक तरह की वेबसाइट है जहां पर आप nfts खरीद सकते हो, पूरी मार्केट प्लेस है। यहाँ पर कई सारी कलेक्शंस है जिसके अंदर आपको nfts मिलती है। जैसे ये एक, एक तरह का कलेक्शन है डीजन ऐप के नाम से, इसका एक वैल्यू है सोलाना की 54, यानी कि इस Nft की वैल्यू है 54 सोलाना, 3 लाख रुपए की Nft है ये, 3 लाख रुपए के, 3 लाख रुपए की। अब लोग कहेंगे इसके अंदर है क्या? दोस्तों ये ही तो Nft है। ये जब मैं स्टार्टिंग में देखा था इसकी Nft का प्राइस था 4 सोलाना। किसी भी Nft को बाय करने से पहले आपको उसका यूज़ केस देखना पड़ता है कि इसका यूज़ केस क्या है और उसका फ्लोर प्राइस क्या है। तो इसका फ्लोर प्राइस है 54 और बाद में आता है एक्टिविटी। एक्टिविटी आपको सबसे पहले देखनी चाहिए कि कितनी Nft बिक रही है डेली बेसिस के ऊपर। आप देखेंगे पहले 5 घंटे पहले ये बिकी, 6 घंटे, 15 घंटे।
या यानी कि एक दिन में ये तीन Nft बिकी है, तो अच्छी खासी है, वॉल्यूम अच्छा खासा क्रिएट हो रहा है। आप देख रहे हैं ये तिरपन की बिकी है, अड़तालीस की, एक सौ पंद्रह की। एक सौ पंद्रह का मतलब आप सोच सकते हैं आठ लाख रुपए की Nft बिकी है ये वाली। तो इस तरह से Nft बिक रही है। अब बात यहाँ पर ये आती है कि आप सस्ती सस्ती Nft खरीद के महंगे से महंगा कैसे बेच सकते हैं। देखिए solanart तो एक ऐसी जगह होगी जहाँ पर कोई स्टार्टिंग की स्टेज में आता है, वो यहीं पर जाके अपनी बाइंग सेलिंग करता है। तो वो सबसे पहले देखता है सबसे कम वाले टोकन को जो उसका प्राइस कम है, तो उसको बाई कर लेता है बिना कुछ सोचे समझे और अपने सोलाना घटा देता है, उसके फिर रेट कट जाते हैं। आपको अच्छी Nft के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है। अब बात आती है अच्छी Nft कौन सी है। देखिए पहला तो solanart हो गया, solanart के बाद आपकी आती है फ्रैक्टल्स। फ्रैक्टल्स एक ऐसी एक्सचेंज है जहां पर आपको मिंटिंग मिलती है। मिंटिंग का मतलब आप समझ सकते हैं, जैसे कोई भी गेम आती है वो लॉन्च होती है तो स्टार्टिंग में उसकी मिंटिंग शुरू होती है और उसको फ्लोर प्राइस भी कम होता है जब स्टार्टिंग में वो आती है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप ये देख रहे हैं स्पाइकर के नाम से एक आने वाला है, तो इसका जो प्राइस है जीरो पॉइंट वन फाइव सोल है और ये मिलेगा वाइट लिस्टेड, यानी कि कुछ ऐसे लोगों को जिन्होंने इसके चैनल को प्रमोट करा है डिस्कॉर्ड के ऊपर। आपको अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, सिंपल मैं बता देता हूँ। छः हज़ार सप्लाई इसकी स्टार्टिंग में देंगे, ये उन लोगों को देंगे जो इनके दोस्त हैं। इन सिंपल में आप ये समझ लीजिए, जिन लोगों ने इनको फॉलो करा है, जिन्होंने इसकी जो एडवर्टाइजमेंट करी है, उन लोगों को छः हज़ार Nft देंगे, बट उसके भी फ्लोर प्राइस है जीरो पॉइंट फाइव। तो फ्लोर प्राइस का मतलब ये हो गया कि मिंट प्राइस इसका ये है जीरो पॉइंट फाइव, इतना सोलाना लगेगा, तीन हज़ार रुपये में उस बंदे को मिली है। अब उसके बाद ये आता है fractal कम्युनिटी के ऊपर। fractal कम्युनिटी का मतलब जैसे किसी का इन हाउस होता है, इन हाउस nfts होती है, तो fractal की भी अपनी इन हाउस Nft है। यदि आप fractal की Nft को होल्ड करते हो, जो उसकी इन हाउस Nft है उसको आप होल्ड करते हो, तो आपको वाइट लिस्ट होने का मौका मिलता है। जैसे आप देख रहे हैं कि fractal Nft होल्डर जिनकी पावर है 74, उनको इसके अंदर वाइट लिस्टेड होने का मौका मिलेगा। अब जब हम बात करते हैं 0.5 के अगर रेट पर आपको वाइट लिस्ट हो जाते हैं तो ये 10 गुना भी यहाँ से हो सकती है। जैसे आप देखा होगा कि जो भी नए नए टोकन आते हैं स्टार्टिंग में वो कितने कम होते हैं, उनका प्राइस 0.000 होता है, उसके बाद लोग वहाँ पर उसके आईपीओ में इन्वेस्ट करते हैं, फिर वो मार्केट के अंदर आता है तब उसका रेट बढ़ता है। तो ठीक उसी तरह से Nft है। यदि आप fractal के Nft, जो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये Nft है fractal की, इसको यदि आप होल्ड करते हो तो आपको क्या होगा, आपको वाइट लिस्ट होने का मौका मिलेगा। अभी जो प्राइस चल रहा है 0.34 चल रहा है, तो आपको पावर लेनी है हाई पावर की, जिसकी जो पावर है वो ज़्यादा हो। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप कौन सी nfts के अंदर बाई कर सकते हो जिसकी जो पावर है वो 75 से ऊपर हो, क्योंकि 75 से ऊपर वालों को क्या होता है, मौका मिलता है लिस्ट होने का। अब इसमें देखते हैं 75 वाले की ये है, इसका जो प्राइस है वो वन सोलाना है, यानी कि सात हज़ार रुपये। तो सात हज़ार रुपये अगर मैं इसके अंदर इन्वेस्ट करता हूँ तो इसमें क्या फ़ायदा होगा कि मेरे को वाइट लिस्ट होने का मौका मिलेगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि वाइट लिस्ट होने का फ़ायदा क्या होता है। देखिए, जब ये स्टार्टिंग में वाइट लिस्ट हुआ था, आज से ठीक एक महीने पहले ये वाइट लिस्ट हुआ था, इसका जो प्राइस था वो 0.5 था। आप सोच सकते हैं कि जैसे ही लॉन्च हुआ है 10 गुना बढ़ गया। तो जिन लोगों के पास fractal की Nft थी, जिन्होंने होल्ड कर रखा था, तो उनको वाइट लिस्ट होने का मौका मिला, उनको 10 गुना पैसे बढ़ गए। ठीक, आपको दिख रहा है 0.5 सोलाना का, ये भी इन फ्यूचर में 2 गुना 3 गुना हो जाएगा, क्योंकि जिन लोगों के पास वाइट लिस्ट आई थी वो ही जीत पाए हैं इसके अंदर। और आपको सिंपली करना है fractal की जो Nft है उसको होल्ड करना है। अब बात आती है कि एक सोलाना तो यार बहुत ज़्यादा है, एक सोलाना से कम वाली कोई Nft है जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। देखिए Magiceden जो है ये भी, इसकी भी खुद की अपनी Nft है। Magiceden के नाम से, मैजिक डाओ के नाम से आपको दिख जाएगा। ये दो ऐसी Nft है जो इन इन फ्यूचर में अच्छा खासा बूम कर सकते हैं, क्योंकि इनका यूज़ केस है, मार्केट के अंदर यूज़ केस है। इसका तो फ्लोर प्राइस भी कम है 0.27, तो आप इसको बाई कर सकते हैं, इसको होल्ड कर सकते हैं। इसमें भी सेम वही प्रोसेस होगी, मिंटिंग वगैरह में आपको हेल्प मिलेगी। और जब अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको वाइट लिस्ट होने का मौका मिलता है। देखिए मेटा के नाम से, मेटा ऑप्स के नाम से एक नई Nft आने वाली है जिसका जो फ्लोर प्राइस है 0.9 है। तो मैंने fractal की Nft को होल्ड कर रखा है, तो इस कारण से मेरे को इसके अंदर वाइट लिस्ट होने का मौका मिला है। आप इसमें देख सकते हैं कि मेटा ऑप्स के नाम से एक Nft है, उसके अंदर मैं वाइट लिस्ट हो सकता हूँ क्योंकि मेरे पास fractal की Nft पड़ी है। तो इन हाउस Nft होने का ये बेनिफिट होता है कि आपको टोकन मिलते हैं, आप वाइट लिस्ट हो सकते हैं। तो ऐसे ही ठीक इसी तरह से Magiceden की भी है। Magiceden के अंदर आप देख सकते हैं मैजिक टिकट के नाम से इसका जो फ्लोर प्राइस है वो भी काफ़ी कम है। तो जो लोग Nft के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो सबसे पहले आके इन Nft को जरूर खरीदिए, क्योंकि इनके अंदर पोटेंशियल है। तो पूरे यूट्यूब के ऊपर इतने डिटेल के अंदर कोई नहीं बताएगा आपको, क्योंकि मैं भी आप ही की तरह हूँ, क्योंकि मैंने भी स्टार्टिंग करी थी, मेरे को कुछ भी समझ में नहीं आया था Nft क्या होती है, किस तरह से काम करती है। तो मैंने समझी है ये चीज़, तो मैं आपको समझा रहा हूँ। इन फ्यूचर में आपको इस चैनल के ऊपर Nft बना के दिखाऊंगा किस तरह से मैं Nft बनाऊंगा, प्रोजेक्ट बनाएंगे पूरा का पूरा तैयार, और मैं कुछ लोगों को अपने साथ जोड़ूंगा उन प्रोजेक्ट के अंदर और हम सब मिलके साथ में काम करेंगे। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, एम करते केवल 200 लाइक, और कमेंट जरूर करना। मैं आपको एक Nft जरूर भेजूंगा, कोई भी अच्छा कमेंट करेगा उसको मैं Nft जरूर भेजूंगा।